Good morning dear parents and students. कैसे हो आप सब? आशा है कि आप सब घर पे सुरक्षित होंगे। आज का हमारा सुविचार है, गुरु केवल राह दिखाते हैं, चलना खुद को ही पड़ता है। तो इसका यह मतलब है कि हमारे गुरु यानी कि हमारे माता पिता भी हो सकते हैं या फिर हमारे शिक्षक जो हमें ज्ञान देते हैं, वो हमारे गुरु है। तो वो केवल हमें रास्ता दिखाते हैं। राह मतलब रास्ता दिखाते हैं। उस रास्ते पे तो हमें खुद ही चलना पड़ता है। सपोज़ एक एग्जांपल देती हूँ कि आपके हैंडराइटिंग थोड़े अच्छे नहीं हैं, तो जो गुरु है आपके, जो सिखाता है, वो आपको बताएगा कि आप इस तरह से लिखो, इस तरह से पेंसिल पकड़ो, ये सब हमें बताएगा, रास्ता दिखाएगा। पर चलना हमें खुद ही पड़ेगा। मतलब कि खुद हमको रोज चार लाइन पांच लाइन लिखनी पड़ेगी, तो ही हमारे हैंडराइटिंग, हमारे अक्षर अच्छे हो पाएंगे, बराबर। उसमें गुरु सिर्फ हमें रास्ता दिखा सकता है और कोई हेल्प नहीं कर सकते। बाकी जो मेन काम है लिखने का, रोज प्रैक्टिस करने का, वो तो हमें खुद को ही करना पड़ता है। ओके, तो आज हम हिंदी में सीखेंगे chapter number five. Last video में हमने चैप्टर नंबर फाइव में अम मतलब कि अनुस्वार की मात्रा सीखी थी। आज हम सीखेंगे अनुनासिका की मात्रा। अ के ऊपर आपको आधा चांद जैसा दिख रहा है, देखो तो पिक्चर पे आधा चांद और उसमें बीच में डॉट दिख रहा है, बिंदु दिख रहा है। तो इसलिए इसको हम दूसरा नाम क्या देंगे? चंद्र बिंदु। देखो चंद्र दिख रहा है आधा और बीच में बिंदु है, इसलिए इसको हम क्या बोलेंगे? चंद्र बिंदु। क्या बोलेंगे? चंद्र बिंदु। तो इसको चंद्र बिंदु भी कहते हैं और दूसरा नाम है इसका अनुनासिका की मात्रा। अ के ऊपर ऐसी मात्रा आपको जहां पे भी देखे वो अनुनासिका की मात्रा है। अनुनासिका का मतलब क्या है? जिसमें हम मुंह और नाक दोनों का उपयोग करके शब्द बोलते हैं, उस वो वाले शब्द को अनुनासिका की मात्रा वाले शब्द कहते हैं। मतलब वो वाले शब्द आप जब भी बोलोगे उसमें आपका मुंह और आपका नाक दोनों में से आवाज आएगी, दोनों में से ध्वनि आती है, बराबर। तो ये हुई अनुनासिका की मात्रा। उसका दूसरा नाम क्या है? चंद्र बिंदु।
चलो देखो स्क्रीन पे क प्लस चंद्र बिंदु की मात्रा। चंद्र बिंदु अभी समझ में आ गया ना? आधा चाँद और डॉट तो चंद्र बिंदु। तो कैसे लगी है क के ऊपर देखिए तो क के ऊपर चंद्र बिंदु, वैसे ही ख प्लस चंद्र बिंदु, ग प्लस चंद्र बिंदु की मात्रा और घ प्लस चंद्र बिंदु की मात्रा। आप देख सकते हो कि कैसे क, ख, ग, घ चारों में चंद्र बिंदु की मात्रा लगी है। चंद्र बिंदु का दूसरा नाम क्या है? अनुनासिका की मात्रा, अनुनासिका। ओके, चलो अभी आप ऐसे करके क, ख, ग ऐसे करके आप श्रमिक का श्र तक लिख सकते हो। सबके ऊपर कैसे लगानी है देखिए, आपको पिक्चर में दिख रहा है, स्क्रीन पे दिख रहा है आपको कि कैसे चंद्र बिंदु की मात्रा लगी है, बराबर। अभी इसको एक बार हम रीड कर लेते हैं। चलो मेरे साथ आप बोलो। क, ख, ग, घ, च, छ, झ, झ, ट, ठ, ड, ढ, ण, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, स, श, स, ह, क्ष, त्र, ज्ञ, स्र। तो जब भी आप ये रीड करोगे, मुंह में से तो आवाज आएगी, थोड़ी नाक में से जैसे आवाज आती है ना, वैसा आपको लगेगा, इसीलिए इसको अनुनासिका बोलते हैं। ओके, और ऊपर मात्रा जो लगे है उसको चंद्र बिंदु, क्योंकि उसमें चंद्र भी है और बिंदु लगा है। समझ में आया बच्चों? चलो अभी देखते हैं इसको शब्द में कैसे लिखते हैं। ओके, अ आ प्लस चंद्र बिंदु की मात्रा प्लस ख। तो अभी क्या करोगे आप, आ के ऊपर क्या लगा दोगे? चंद्र बिंदु की मात्रा। देखिए कैसे लगती है, जो स्टैंडिंग लाइन होती है ना उसके ऊपर एग्जैक्ट लगती है। आँख, बोलिए मेरे साथ, आँख, आँख, आँख पता है ना सबको, आईज। छ प्लस आ की मात्रा प्लस चंद्र बिंदु की मात्रा प्लस व, तो क्या बनेगा शब्द? छाव, छाव।
प प्लस आ की मात्रा प्लस चंद्रबिंदु की मात्रा प्लस व। क्या बनेगा शब्द? पाव पाव पाव। म प्लस आ की मात्रा प्लस चंद्रबिंदु की मात्रा। क्या बनेगा शब्द? मांद मांद मांद। ओके, चलो नेक्स्ट। त प्लस आ की मात्रा प्लस चंद्रबिंदु प्लस ग प्लस आ की मात्रा। त के ऊपर चंद्रबिंदु लग गया। तांगा तांगा तांगा। च प्लस आ की मात्रा प्लस चंद्रबिंदु प्लस द। क्या बनेगा? चांद चांद चांद। क प्लस आ की मात्रा प्लस चंद्रबिंदु प्लस ट प्लस आ की मात्रा। कांटा कांटा। ओके, तो आपने देखा कि जब अनुस्वार की मात्रा लगती है तो प्रोनाउंसिएशन मतलब कि उच्चारण आप अलग करते हो, और जब चंद्रबिंदु लगता है तो वो नाक में से थोड़ी आवाज आती है, इसलिए उसको अनुनासिका की मात्रा भी कहते हैं। चलो अभी उसके थोड़े शब्द देख लेते हैं, हार्ड वर्ड्स। पहला है आंख। बोलिए आंख आंख। आंख का पिक्चर दिख रहा है सबको। नेक्स्ट बांसुरी बांसुरी बांसुरी। बांसुरी मतलब फ्लूट, आपको पिक्चर में दिख रहा है। चांद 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 चांद। चांद मतलब मून। तांगा तांगा तांगा। तांगा मतलब हॉर्स कार्ट बोलते हो ना आप इंग्लिश में, वो आपको पिक्चर में दिख रहा है। ओके, आइडिया आ जाएगा आपको। नेक्स्ट पाँव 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 मतलब पैर, आपके लेग्स। मांद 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 मतलब गुफा बोलते हो ना आप, डेन डेन, उसको बोलते हैं मांद। मुंह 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 मतलब आपका माउथ। छांव छांव छांव। छांव मतलब देखो वो इंसान है, वो पेड़ के नीचे बैठा है, तो जो नीचे शेडो दिख रहा है आपको ग्रीन ग्रीन ग्रीन, जहाँ पे वो बैठा है उतने एरिया में उसको धूप नहीं लगेगी, मतलब छांव छांव में बैठा है वो, ऐसा आप बोलते हो, तो हम बोलेंगे छांव छांव। ओके, चलो नेक्स्ट।
यहाँ पे मैंने एक साइड पे अनुस्वार की मात्रा के शब्द दिए हैं और दूसरी साइड देखिए अनुनासिका की मात्रा के शब्द दिए। अनुस्वार मतलब बिंदु वाले और अनुनासिका मतलब चंद्र बिंदु वाले, आधा चाँद और बिंदु। तो चलो पहले वाले रीड करते। ब अनुस्वार की मात्रा बंदर बंदर, पंख पंख, रंग रंग, शंख शंख। देखा कैसे रीड करना है? आप भी ऐसे ही रीड कीजिएगा, बराबर? चलो अनुनासिका के पढ़ते। चाँद चाँद, बांसुरी बांसुरी, तांगा तांगा, मांद मांद। तो ये जब पढ़ते हैं ना, तब सिर्फ़ मुँह में से आवाज़ आती है, अनुस्वार वाले। जबकि अनुनासिका रीड करते हैं तो मुँह और नाक दोनों में से हमारी आवाज़ आती है, बराबर? इसीलिए इसको अनुनासिका बोलते हैं और जो पहला है उसको अनुस्वार बोलते हैं, बिंदु वाले शब्द। फिर अनुनासिका में और एक बात सीखनी है, वो ये है कि अ, आ, छोटा उ और बड़ा उ, बस ये चारों स्वर है, उसमें ही हम अनुनासिका की मात्रा यूज करते हैं, मतलब कि चंद्र बिंदु यूज करते हैं। ओ, औ, ई, वो सब मात्रा वाले जो भी शब्द है, मतलब उससे स्टार्ट होता हो वो वाले सभी शब्द, उसमें हम चंद्र बिंदु की मात्रा उपयोग नहीं करते। उसमें अगर हमें जरूरत पड़े तो हम उस टाइम पे अनुस्वार की मात्रा, मतलब कि बिंदु वाला है जो बंदर लिखा है, पंख लिखा है, वो मात्रा हम उसमें यूज करते हैं। ओके बच्चों, तो सभी स्वर के साथ चंद्र बिंदु उपयोग में नहीं आता है। सिर्फ चार, अ, आ, छोटा उ, बड़ा उ, इसमें ही हम चंद्र बिंदु वाले जो मात्रा है वो उसका उपयोग करते हैं। समझ में आ गया? चलो आगे। अभी आप अपनी हिंदी की टेक्स्ट बुक निकालिए, उसमें देखिए चैप्टर फाइव में दिया है चंद्र बिंदु की मात्रा। चलो उसके शब्द पहले रीड करते हैं। आपको भी मेरे साथ टेक्स्ट बुक में फिंगर रखनी है और रीड करना है। ओके, चलो स्टार्ट। आँख, आँख, चाँद, चाँद, टांगा, टांगा, दायां, दायां, छाव छाव, बांसुरी बांसुरी, हंसना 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 मतलब स्माइल करना, पाँव पाँव, मांद मांद। ओके, ऐसे ही आपको भी रीड करना है। आप जब इसको पढ़ोगे, थोड़ा प, छ जो स्टार्टिंग के चंद्र बिंदु लगा है ना, वहाँ आपको थोड़ा प्रेशर देना है। छाव, सीधा छाव, पाव, माद, ऐसा नहीं रीड करना है, क्योंकि आपको चंद्र बिंदु का उपयोग भी करना है जब आप बोलो ना वो शब्द तब। तो छाव, पाव, मांद, तांगा, बांसुरी, ऐसे बोलना है। ओके, चलो अभी नीचे देखिए, आओ लिखे, आपको चार शब्द दिए हैं, तो चारों शब्द को आपको पेंसिल से पहले ट्रेस करना है, हर बार जैसे करते हो, और उसके बाद मैंने जैसे लिखा है आपको पेंसिल से नीचे वन टाइम लिख देना है। ये काम आपको अपनी हिंदी की टेक्स्ट बुक में ही करना है। ओके, चलो उसके शब्द रीड करते हैं। स, आ की मात्रा, चंद्र बिंदु की मात्रा, सांचा, सांचा, कांटा, कांटा, बाधा, बाधा, बाटा, बाटा। ओके, ऐसे ही आपको रीड भी करना है और सभी शब्द लिखने भी है। अभी उसके पीछे वाले पेज पे चले जाइए, वहाँ पे आपको अभ्यास दिया है। शब्दों में सही स्थान पर बिंदु और चंद्रबिंदु लगाकर चित्रों से मिलान कीजिए। बिंदु यानी अनुस्वार और चंद्रबिंदु यानी अनुनासिका। आपको ये शब्द अभी नए लगेंगे, पर जितना आप बार बार उसको बोलोगे, ये शब्द को रीड करोगे, तो आपको अच्छे से याद रह जाएगा। ओके, पहली बार सुनोगे तो जल्दी याद नहीं रहेगा, पर बार बार उसका रिवीजन करते रहोगे, उसके शब्द रीड करोगे, अनुस्वार, अनुनासिका ये बोलते रहोगे तो आपको जल्दी याद रहेगा। ओके, चलो पहले मात्रा लगा देते हैं। पतग, पदक, पतग, पतग में कौन सी मात्रा आती है वो आपको बोलना है। अनुस्वार की मात्रा, देखो मैंने की है, बराबर। पतंग। आँख, आँख में कौन सी मात्रा आती है? चंद्र बिंदु, आँख। ओके, देखो लगा दिए मैंने। अगुर, अगुर में अंगूर, अनुस्वार की मात्रा, अंगूर। जब अंगूर ऐसा बोलते हो तो नाक, नाक में से आवाज नहीं आती, देखो आप, अंगूर, है ना।
च आ की मात्रा द, चाँद, चाँद, चाँद तो अनुनासिका मतलब कि चंद्र बिंदु की मात्रा। तागा, तांगा, तांगा तो अनुनासिका की मात्रा। पखा में पंखा, प के ऊपर अनुस्वार की मात्रा। बदर में बंदर, बंदर, बंदर अनुस्वार की मात्रा। अक तो अंक, अंक में अनुस्वार की मात्रा। घटी, घंटी, घंटी में घ पे ऊपर अनुस्वार की मात्रा। शख, शख का क्या होगा? शंख, तो श के ऊपर क्या आएगा? अनुस्वार की मात्रा। ओके, तो वो शब्द आप जैसे बोलोगे आपको आइडिया आ जाएगा कि कहाँ अनुस्वार है और कहाँ चंद्र बिंदु है। चलो अभी और क्या काम करना है, मैचिंग करना है। तो आप पिक्चर में देख सकते हो कि अंगूर, बंदर सभी पिक्चर दिए हैं, तो आपको पिक्चर देखना है और शब्द के साथ उसका मिलान कर देना है, मैचिंग कर देना है। ओके, चलो उसके बाद वाला चैप्टर सिक्स, इसमें कुछ करना नहीं आपको, सिर्फ ये जो पैराग्राफ दिया है वो आपको रीड करना है। चलो पहले हम रीड करते हैं। आओ गाए गुनगुनाए। देखो गाय में भी चंद्र बिंदु है, गुनगुनाए में भी चंद्र बिंदु है। ओके, कविता का नाम है सपना। चलो मेरे साथ रीड करो। इसमें भी देखो आप चंद्र बिंदु वाले और अनुस्वार वाले शब्द दिए हैं। ओके, उसको हम रीड करते हैं। बंदर मुझे बना दो राम, बंदर मुझे बना दो राम, लंबी पूंछ लगा दो राम, लंबी पूंछ लगा दो राम। पूंछ देखो लंबी, लंबी तो कौन सी मात्रा आई? अनुस्वार। पूंछ, पूंछ तो कौन सी मात्रा आई? चंद्र बिंदु। ओके, पेड़ों पर चढ़ जाऊँगा, पेड़ों पर चढ़ जाऊँगा, मीठे फल में खाऊँगा, मीठे फल में खाऊँगा, अपना मुँह बिचकाऊँगा, अपना मुँह बिचकाऊँगा, सबको खूब हंसाऊँगा, सबको खूब हंसाऊँगा, मित्रों के संग धमाल मचाऊँगा, मित्रों के संग धमाल मचाऊँगा। तो देखिए इसमें जो पिंक कलर का दिया है वो सभी अनुनासिका मतलब कि चंद्र बिंदु वाले शब्द है। पूंछ, जाऊँगा, मुंह, बिचकाऊंगा, खाऊँगा, मचाऊंगा, हंसाऊंगा, ओके? ये सभी देखिए कैसे बोलते हैं उसको चंद्र बिंदु मतलब कि अनुनासिका। ये शब्द आपको बार बार बोलने हैं तो ही याद रहेगा, ओके? और जहाँ पे डॉट है मतलब कि बिंदु है, वो अनुस्वार, बंदर, लंबी, ओके, संग, तो ये सब अनुस्वार की मात्रा वाले शब्द है। ये पैराग्राफ हमने इसी वजह से रीड किया है कि इसमें अनुस्वार की मात्रा वाले भी शब्द है और अनुनासिका वाले भी है। समझ में आया बच्चों? अभी मैं एक बार मैंने पढ़ा है तो ऐसा नहीं कि आपको आ जाएगा। मैंने जैसे रीड करवाया वैसे सबको वापस दो दो बार रीड करना है, जो लिखने दिया है वो लिखना भी है, ओके? और जब भी संडे टाइम मिले ये सभी मात्राएं आपको रीड करते जाना है पहले से। अ, आ, ई, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ, अम और ये चंद्र बिंदु। ये सभी आप जितनी प्रैक्टिस करोगे उतना आपको क्लियर होगा कि उसको बोलते कैसे है, उसका उच्चारण कैसे करते हैं, उसको लिखते कैसे हैं, बराबर। मात्रा तो ही याद रहेगी। आप एक बार कर दोगे फिर थोड़े दिन नहीं करोगे तो भूल जाओगे। ओके बच्चों, समझ में आया? अगर मात्रा आ गई तो आपको रीडिंग और लिखना दोनों इजी हो जाएगा आपके लिए। ओके, आशा है मुझे कि आपको समझ में आया होगा। Thank you, have a nice day.